चलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं techscrew. ये है noise colorfit icon buzz और ये एक budget smartwatch है जो कि आपको लेस देन फोर थाउजेंड रुपीज़ में अमेजॉन पे मिल जाएगा। इसमें नॉर्मल हेल्थ मॉनिटरिंग फीचर के अलावा आपको ब्लूटूथ Calling function भी देखने के लिए मिल जाता है। एंड इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से आप इस वॉच के हर एक सेटिंग को, हर एक फीचर को अपने iphone के साथ कैसे यूज कर सकते हैं, इस वॉच को अपने iphone के साथ कैसे आपको सेटअप करना है। अगर आप एंड्रॉइड फोन के साथ सेटअप करना चाहते हैं या उसका वीडियो देखना चाहते हैं तो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, जिसका लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, एज वेल एज ऊपर आई बटन में दे देंगे, तो वहां से आप देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सेटअप। जब आप अपने वॉच को बॉक्स से निकालते हैं ना, तो ये ऑफ कंडीशन में रहेगा। तो यहाँ पे ये जो सिंगल बटन आपको देखने के लिए मिलता है, इसको आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है एंड आपका वॉच जो है वो टर्न ऑन हो जाएगा एक वाइब्रेशन के साथ। तो यहाँ पे आपको नॉइज का लोगो देखने के लिए मिल जाता है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रीन पे लिखा जाएगा download the Noise Fit Track application. ये आपको ऐप स्टोर पे मिल जाएगा नॉइज फिट ट्रैक एप्लीकेशन। हम ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर लिए हैं। यहाँ से हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ कुछ जो है ना परमिशन देना पड़ेगा, जैसे ब्लूटूथ का परमिशन देना पड़ेगा, तो यहाँ पे हम ओके कर देते हैं। उसके बाद नोटिफिकेशन का परमिशन देना होगा, तो यहाँ पे हम अलाउ कर देते हैं। फिर यहाँ पे आपको नेटवर्क से रिलेटेड कुछ परमिशन देना पड़ेगा, तो यहाँ पे भी हम ओके कर देते हैं। उसके बाद आपको अपना प्रोफाइल सेटअप करना है। प्रोफाइल में आपको जो है ना अपना gender, height, weight and birth year जो है वो यहाँ पे सेटअप करना है। तो यहाँ पे ये सारा इन्फॉर्मेशन फीड करने के बाद यहाँ पे आपको जो है ना क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का होम पेज देखने के लिए मिल जाएगा नॉइज फिट ट्रैक एप्लीकेशन का। यहाँ पे आपको ऐड अ डिवाइस का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आप टैप करेंगे एंड यहाँ पे आपको लोकेशन का एक्सेस देना होगा। तो यहाँ पे हम फिलहाल अलाउ वाइल यूजिंग ऐप को टिक कर देते हैं। ब्लूटूथ ऑफ है तो आपको ब्लूटूथ को ऑन करना पड़ेगा। यहाँ पे सिर्फ आप ओके पे टैप कर दीजिएगा। उसके बाद आप अपने कंट्रोल सेंटर को ओपन कीजिएगा, ब्लूटूथ को ऑन कर दीजिएगा एंड वापस से यहाँ पे आप स्क्रीन पे आएंगे एंड यहाँ पे रीट्राई पे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको icon buzz जो है वो लिखा हुआ आ जाएगा। आपको अपने वॉच के स्क्रीन को ऑन कर लेना है एंड यहाँ पे आपको icon buzz पे टैप कर देना है एंड यहाँ पे ब्लूटूथ पेयरिंग रिक्वेस्ट आएगा, आपको पेयर पे टैप कर देना है एंड यहाँ पे आपका वॉच पे पेयरिंग सक्सेस हुर्रे जो है कुछ इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ पॉपअप्स आता है, बट उससे पहले हम आपको वॉच पे जो है ना कुछ क्विक टिप्स रहता है तो वो हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे स्टार्ट पे आपको टैप करना है, फिर स्वाइप अप से आप जो है ना कंट्रोल सेंटर या क्विक पैनल ओपन कर सकते हैं। स्वाइप डाउन से आप नोटिफिकेशन जो भी आपके वॉच पे आया वो देख सकते हैं। Swipe right and swipe left से आपको कुछ शॉर्टकट एंड मेन्यू देखने के लिए मिल जाता है, तो वो आप देख सकते हैं। एंड जब आप सेटअप करते हैं तो उस समय एक पॉपअप आता है नोटिफिकेशन एक्सेस का, तो यहाँ पे आपको अलाउ करना पड़ेगा, तभी आप जो है ना अपने iphone में आने वाले नोटिफिकेशन को अपने आप smart watch पे एक्सेस कर पाएंगे। अब यहाँ पे जो है ना icon buzz फोन को जो है आपको ब्लूटूथ के थ्रू पेयर करना पड़ेगा, तभी आप ब्लूटूथ Calling function जो है वो यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको ओके पे टैप कर देना है। उसके बाद अपने फ़ोन के कंट्रोल सेंटर को आपको ओपन करना है एंड यहाँ पे ब्लूटूथ के आइकन पे आपको लॉन्ग टैप करना है, फिर से यहाँ पे लॉन्ग टैप करना है एंड यहाँ पे आपको ब्लूटूथ सेटिंग में जाना है। एंड उसके बाद जो है ना आप अपने वॉच के स्क्रीन को ऑन कर लीजिएगा, स्वाइप लेफ्ट करके यहाँ पे नॉइज बज में चले जाइएगा एंड यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे पेयर्ड जो है वो नहीं शो कर रहा है। तो यहाँ पे आपको जो है ना icon buzz फ़ोन देखने के लिए मिल जाएगा अवेलेबल डिवाइसेस में। इसके ऊपर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे कनेक्टेड अब शो कर रहा है। तो ये icon buzz जो है वो आपका वॉच है जो कनेक्टेड है एंड icon buzz फ़ोन भी आपको सेपरेटली कनेक्ट करना पड़ेगा, ब्लूटूथ के थ्रू पेयर करना पड़ेगा, तभी जो है ब्लूटूथ Calling Function को यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम दोनों ही को कनेक्टेड कर दिए हैं। अब वापस से जो है ना हम यहाँ पे नॉइज़ फिट ट्रैक एप्लीकेशन में आ जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अभी हम होम पेज पे हैं, जहाँ पे आप step, sleep, heart rate, blood oxygen, outdoor running का डेटा देख सकते हैं। यहाँ पे आप अपने वॉच के सिंबल पे टैप करते हैं तो यहाँ पे आपका डिवाइस जो है वो शो करेगा, उसका बैटरी परसेंटेज शो करेगा। वॉच फेस पे अगर आप टैप करते हैं तो यहाँ पे ये जो पांच वॉच फेसेस है ये आपको अपने वॉच में भी देखने के लिए मिल जाएगा। एंड इसको एक्सेस करने के लिए जो है ना आप अपने वॉच फेस के ऊपर लॉन्ग टैप कीजिएगा तो यहाँ पे ये पांचों वॉच फेस आपको इस तरीके से देखने के लिए मिल जाता है, जिसके ऊपर भी आप टैप कीजिएगा वो अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप डिस्कवर मोर डायल्स पे जाते हैं, टैप करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ और वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाएगा। इसको लोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉच फेस जो है वो लोड होना शुरू हो चुका है। तो यहाँ पे आपको काफी सारा वॉच फेसेस जो है वो देखने के लिए मिल जाता है, बट कस्टम वॉच फेस आप नहीं यूज कर सकते हैं, मतलब कि आपकी गैलरी का कोई इमेज जो है उसको आप as a watch face use नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम नोटिफिकेशन सेटिंग में जाते हैं तो बाय डिफॉल्ट जब आप नोटिफिकेशन एक्सेस देते हैं ना पॉपअप के थ्रू, तो सारा ऐप का नोटिफिकेशन यहाँ पे इनेबल हो जाता है। अब इनमें से किसी ऐप को अगर आप यूज नहीं कर रहे हैं, जैसे लाइन नहीं है, फिर ये सब एप्लीकेशन अगर हम यूज नहीं कर रहे हैं तो इन सब का जो भी ये टॉगल स्विच है इसको हम डिसेबल कर देंगे। यहाँ पे आपको लिमिटेड सोशल मीडिया ऐप्स का ही नोटिफिकेशन टॉगल देखने के लिए मिलता है, स्विचेस देखने के लिए मिलता है। अगर आपको अपने फोन में अवेलेबल सारे ऐप्स का नोटिफिकेशन चाहिए तो यहाँ पे आपको ये जो अदर्स है इसको आपको इनेबल करना पड़ेगा। फिर फोन में जो भी नोटिफिकेशन आएगा सबका नोटिफिकेशन आपको आपके वॉच पे भी रिसीव हो जाएगा। हम रेकमेंड करेंगे इसको डिसेबल रखिएगा। फोन का नोटिफिकेशन, मैसेज का नोटिफिकेशन, व्हाट्सएप एंड इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन जो हम यहाँ पे इनेबल करके रखे हैं। अब यहाँ से हम लोग बैक आते हैं, फिर अलार्म के सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ से आप अलार्म सेट कर सकते हैं। शटर में जाते हैं तो जैसे ही आप यहाँ पे सेलेक्ट फोटो का जो है ना आपको परमिशन देना पड़ेगा, तो यहाँ पे हम अलाउ एक्सेस कर देते हैं एंड ओके पे टैप करते हैं। जैसे यहाँ पे कैमरा ऐप ओपन होगा तो यहाँ पे आपको अपने वॉच पे भी एक शटर बटन देखने के लिए मिल जाएगा। इसके ऊपर आप टैप करेंगे ना तो फोटो कैप्चर हो जाएगा। बट ये जो शटर बटन है आपके iphone के डिफॉल्ट कैमरा ऐप को कंट्रोल नहीं कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको फेवरेट कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आप एट कॉन्टैक्ट्स जो है वो ऐड कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट का परमिशन आपको देना पड़ेगा। यहाँ पे आपको ऐड क्विक न्यूज़ लेटर पे टैप करेंगे, आप अपने फोन के कॉन्टैक्ट को एक्सेस कर पाएंगे एंड किसी भी एट कॉन्टैक्ट्स को यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एट कॉन्टैक्ट्स जो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए, अब इससे ज़्यादा हम सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं है। एंड इसके बाद यहाँ पे अगर हम कन्फर्म पे टैप कर देते हैं तो ये एट कॉन्टैक्ट्स जो है ना ये मेरे वॉच में भी शो करेगा। तो यहाँ पे हम आपको दिखा देंगे एंड इसको यहाँ पे कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट डेटा ट्रांसफर हो रहा है, तो ये जो डेटा ट्रांसफर हो रहा है ये आपके वॉच में ट्रांसफर हो रहा है। अब ये एट कॉन्टैक्ट जो है आप अपने वॉच में भी एक्सेस कर पाएंगे। तो यहाँ पे डेटा ट्रांसफर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ से हम लोग बैक आ जाते हैं। उसके बाद अदर्स में जाते हैं तो यहाँ पे वॉच का सारा सेटिंग है, फाइंड डिवाइस का है। अगर इसके ऊपर आप टैप करते हैं तो आपका वॉच वाइब्रेट करेगा, आप इससे अपने वॉच को ढूंढ सकते हैं। फिर यहाँ पे टाइम फॉर्मेट है, twelve hour and twenty four hour, दो फॉर्मेट आपको देखने के लिए मिल जाता है। रिमाइंडर्स टू मूव है, सिडेंट्री रिमाइंडर है, मतलब कि अगर आप किसी एक प्लेस पे बहुत देर तक बैठे रहते हैं तो आपको रिमाइंड कराएगा कि आपको थोड़ा सा स्ट्रेचिंग कर लेना चाहिए, थोड़ा वॉकिंग कर लेना चाहिए। Full day heart rate measurement को अगर आप इनेबल करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं, इससे बैटरी कंजम्पशन ज़्यादा होगा आपके smart watch का। डू नॉट डिस्टर्ब को आप यहाँ से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं, उसको शेड्यूल कर सकते हैं कितने से कितने समय तक आपके वॉच में डू नॉट डिस्टर्ब जो है वो वर्क करेगा। फिर यहाँ पे आपको लैंग्वेज का ऑप्शन मिलता है, यूनिट का ऑप्शन मिलता है, ऑटो लॉक का ऑप्शन मिलता है, मतलब कि आपके फ़ोन, आपके smart watch का स्क्रीन ऑफ टाइम जो है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फाइव सेकंड से लेके ट्वेंटी सेकंड्स तक का आपको ऑप्शन मिलता है। फिर यहाँ से आप अपने वॉच को रीसेट कर सकते हैं। क्विक व्यू का मतलब रेज टू वेक का फीचर, तो इसको आप इनेबल कर सकते हैं एंड इसको आप शेड्यूल कर सकते हैं। यहाँ से आप वैलिड पीरियड में जाके start time and end time raise to wake feature का आप सेट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको वेदर का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। वेदर इनेबल करना होगा आपको अगर आप अपने वेदर का डेटा अपने smart watch पे देखना चाहते हैं तो। इसके बाद यहाँ पे टेम्परेचर फॉर्मेट सेल्सियस या फारेनहाइट और लोकेशन आपको अपना सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे अगर हम अपना लोकेशन जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं तो मेरे लोकेशन के अकॉर्डिंग जो है मेरा वेदर जो है वो वॉच पे देखने के लिए मिलेगा। तो यही बेसिक सा सेटिंग आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। अब फटाफट से हम आपको वॉच का एक ओवरव्यू दे देते हैं जो कि ऑलरेडी हम एंड्रॉइड सेटअप वाले वीडियो में दिए थे। तो यहाँ पे अगर आप वॉच फेस के ऊपर लॉन्ग टैप करते हैं तो जो पांच बिल्ट इन वॉच फेसेस मिलता है उसको आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप वॉच फेस के ऊपर स्वाइप डाउन करते हैं तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन जो भी आएगा वो दिख जाएगा। एंड अगर आप यहाँ पे वॉच फेस के ऊपर स्वाइप अप करते हैं तो यहाँ पे आपका क्विक पैनल है जिसमें आप डी एन डी इनेबल कर सकते हैं, ब्राइटनेस जो है वो चेंज कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं अपने फ़ोन को एंड सेटिंग में जा सकते हैं। सेटिंग में यहाँ पे अगेन वॉच फेस को आप एक्सेस कर सकते हैं, ब्राइटनेस जो है वो चेंज कर सकते हैं, मतलब ब्राइटनेस लेवल जो है वो इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। अबाउट पावर ऑफ का ऑप्शन मिलता है, रीसेट अगर आप चाहें तो कर सकते हैं एंड रीस्टार्ट यहाँ से आप कर सकते हैं। फिर यहाँ से अगर हम लोग बैक आते हैं तो यहाँ पे अगर आप होम स्क्रीन पे स्वाइप करते हैं राइट साइड में तो यहाँ पे कुछ शॉर्टकट्स है जैसे स्टेप्स आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पे आपका स्लीप डेटा शो करेगा, यहाँ पे आप हार्ट रेट मेजरमेंट कर सकते हैं, S P O two monitoring कर सकते हैं एंड यहाँ पे आपका वेदर फॉरकास्ट जो है वो शो करेगा। यहाँ पे आप डिटेल जो है वेदर चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे अगर आप वॉच फेस के ऊपर स्वाइप लेफ्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको मेन्यू मिल जाता है। नॉइज हेल्थ में आप अपना activity, heart rate, sleep, S P O two सब देख सकते हैं। स्पोर्ट्स मोड में यहाँ पे आपको रनिंग, वॉकिंग, साइकिलिंग और काफ़ी सारा ऑप्शन मिलता है, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैसेज में आपका नोटिफिकेशन दिख जाएगा। नॉइज बज में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे रिसेंट कॉल जो है वो शो करेगा। डायल पैड में जाके आप मैनुअली कोई भी नंबर के थ्रू कॉल लगा सकते हैं। कॉन्टैक्ट में अगर हम जाएंगे तो यही एट नंबर जो हम अपने ऐप के थ्रू ट्रांसफ़र किए थे वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट है वो चाहें तो आप अपने वॉच में इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको वेदर का इन्फॉर्मेशन जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कैमरा शटर है, इसके ऊपर आप टैप करते हैं तो आपके फ़ोन में जो है ना कैमरा ऐप ओपन हो जाएगा। अगर आप इसको टैप करेंगे तो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ़ोन में कैमरा ऐप ओपन हो गया। बट ये iphone का डिफॉल्ट कैमरा ऐप नहीं है, ये आपके नॉइज फिट ऐप का कैमरा ऐप रहता है। फिर यहाँ पे म्यूजिक का ऑप्शन है, आप music control कर सकते हैं। स्टॉप वॉच का आपको ऑप्शन मिल जाता है। फिर अलार्म है, टाइमर है। यहाँ पे अगर हम ऐप्स पे टैप करते हैं तो एक क्यूआर कोड है जिसकी मदद से आप नॉइज फिट ट्रैक एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। फाइंड फोन का ऑप्शन है, एंड फिर ब्रीथ ट्रेनिंग आप कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं। सेटिंग हम आपको ऑलरेडी दिखा चुके हैं। गेम्स का बात करें तो यहाँ पे दो गेम्स आपको मिल जाता है, अगर आपके पास वॉच है तो आप ट्राई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे लास्ट में आपको ए आई वॉइस का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर अगर आप टैप करते हैं एंड यहाँ पे अगर आप टैप करते हैं तो यहाँ से आप जो है ना इसके माइक के थ्रू जो है ना आप सीरी को कमांड दे सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं iphone में सीरी जो है वो इनेबल हो गया है। तो इस तरीके से आप वॉइस असिस्टेंट जो है वो यूज़ कर सकते हैं। वॉच में आपको वॉइस असिस्टेंट नहीं मिलता है, वॉच के माइक के थ्रू आप अपने फ़ोन के वॉइस असिस्टेंट को कमांड दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन पे जो है ना एक कॉल आ रहा है, सॉरी मेरे iphone पे एक कॉल आ रहा है और ये जो आपको साउंड सुनाई दे रहा है ना रिंगटोन, ये मेरे वॉच के थ्रू आपको सुनाई दे रहा है। एंड इस तरीके से आपको वॉच पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा जहाँ से आप कॉल रिसीव कर सकते हैं, कॉल को कट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे जो है अगर हम वॉच से कॉल रिसीव करते हैं तो हमको वॉच से ही बात करना पड़ेगा। अगर हमको स्विच करना है अपने iphone पे तो ये जो बीच वाला बटन है इसके ऊपर हम टैप कर देंगे और अब हम अपने iphone के थ्रू जो है वो बात कर सकते हैं। वापस से अगर हमको वॉच पे स्विच करना है फिर इसी बटन को टैप कर देंगे एंड अब हम अपने वॉच के थ्रू जो है वो बात कर सकते हैं। यहाँ से आपको म्यूट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा स्पीकर का वॉल्यूम जो है वो आप घटा या बढ़ा सकते हैं एंड यहाँ से आप कॉल को कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से कॉल्स लेने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा अगर जो हम पहले सेटिंग बताए हैं उस तरीके का सेटिंग आप रखते हैं तो। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम अपने iphone पे जो है ना एक व्हाट्सएप नोटिफिकेशन भेजे हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि व्हाट्सएप नोटिफिकेशन वॉच पे कुछ इस तरीके से शो करता है, एक बार वाइब्रेट करता है एंड ये जो नोटिफिकेशन है ये आपके वॉच की स्क्रीन पे कुछ देर तक दिखेगा एंड उसके बाद एक बार जब आपके वॉच का स्क्रीन ऑफ हो जाता है, वापस से ऑन करते हैं ना, तो उसके बाद आप नोटिफिकेशन जो है वो आप स्वाइप डाउन करके देख सकते हैं। यहाँ पे इस तरीके से व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन रहेगा एंड जो भी app notofication है उसमें कोई भी इशू नहीं आता है, प्रॉपरली अपने ऐप के नोटिफिकेशंस को अपने वॉच पे एक्सेस कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर आपको अपने वॉच के थ्रू कॉल कनेक्ट करना है तो यहाँ पे आप डायल पैड के थ्रू जो है ना प्रॉपरली कोई नंबर डायल करके भी कॉल लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे 198 को हम कॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉल इस तरीके से कनेक्ट हो जाता है। यहाँ से आप स्विच कर सकते हैं, जैसे हम आपको बताएं तो ये बीच वाले बटन से अभी हम iphone पे स्विच कर गए, फिर से हम टैप करेंगे तो यहाँ पे हम वापस से वॉच पे स्विच कर गए। म्यूट करने का, कॉल एंड करने का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करते हैं music control का, तो अगर आप यूट्यूब पे कोई वीडियो प्ले कर रहे हैं या फिर म्यूजिक ऐप में कोई म्यूजिक प्ले कर रहे हैं तो उसको आप अपने smart watch से कंट्रोल कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे जो म्यूजिक वाला ऐप मिलता है इसको अगर आप ओपन करते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि हम अपने म्यूजिक को पॉज कर सकते हैं यूट्यूब पे भी एंड यहाँ से अगर हम चाहें तो नेक्स्ट ट्रैक पे भी जा सकते हैं इस तरीके से, या फिर प्रीवियस ट्रैक पे भी जा सकते हैं। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, अगर हम अपने iphone पे कोई वीडियो प्ले कर रहे हैं ना तो कंटिन्यूसली एक बीप का साउंड जो है इसके स्पीकर के थ्रू आता रहता है। हम यहाँ पे कोशिश करते हैं आपको सुनाने का, काफ़ी हल्का सा एक बीप का साउंड आ रहा है जो कि आपको नॉर्मली नोटिस नहीं होगा, बट ध्यान से सुनने पे हमको ये बीप का साउंड जो है वो नोटिस हुआ। ये प्रॉब्लम मेरे एंड्रॉइड फोन के साथ नहीं था। एंड अगर आप अपने iphone पे कोई ऑडियो भी प्ले कर रहे हैं, कोई म्यूजिक भी प्ले कर रहे हैं ना, तो उस कंडीशन में भी जो है ना एक बीप का साउंड आपको आपके smart watch से कुछ इस तरीके का सुनाई देगा।
बट ये जो साउंड है ये डेफिनेटली आपको नोटिस नहीं होगा, बिल्कुल शांत जगह पे आपको ये साउंड जो है वो नोटिस हो सकता है। बट ये डेफिनेटली एक इशू है जो हमको एंड्रॉइड फोन में देखने के लिए नहीं मिल रहा था, iphone के साथ देखने के लिए मिल रहा है। बाकी music control में अगर हम जाते हैं एंड यहाँ पे कोई एम पी थ्री या कोई म्यूजिक अगर हम प्ले कर रहे हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि म्यूजिक का जो डिटेल्स है वो शो कर रहा है and music play pause control जो है वो यहाँ से प्रॉपरली वर्क भी करता है एंड जो भी म्यूजिक का इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे शो भी करता है। तो इस तरीके से आप अपने iphone के साथ भी जो है ना noise colorfit icon buzz के हर एक features को प्रॉपरली यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको अभी भी कोई डाउट हो अपने iphone के साथ इस smartwatch को यूज करने में, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को SUBSCRIBE करने के लिए यहाँ पे जो बटन है आप उसे SUBSCRIBE कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है, कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद। और अगर आप इस smartwatch को परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दिए हैं अमेजॉन का, और अगर आप वहां से परचेज करते हैं तो आप चैनल का इनडायरेक्टली हेल्प करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।